जाप सुप्रीमो pappu yadav इन दिनों काफी मेहनत कर रहे हैं। पूर्णिया में डेरा डंडा डाल के वो सोच रहे हैं कि इस बार किसी तरीके से सांसद बन जाना है, लेकिन pappu yadav ये भी प्रयास कर रहे हैं कि उनको गठबंधन का सदस्य बना लिया जाए। और क्यों, इसके पीछे भी कई कारण है। और देखिए, सबसे बड़ा कारण ये है कि pappu yadav जानते हैं कि अगर हम अकेले चुनाव लड़े तो हमारा हश्र क्या होगा। 2019 में उनका हश्र क्या हुआ था pappu yadav बखूबी जानते हैं और इसीलिए वो प्रयास कर रहे हैं कि उन्हें गठबंधन का सदस्य बना लिया जाए ताकि वो गठबंधन से चुनाव लड़े और फिर चुनाव जीत भी जाए। देखिए, लगातार वो प्रयास कर रहे हैं। pappu yadav ने यहाँ तक कह दिया था कि देखिए भैया, अब क्या करें, हम Tejashwi का पैर वैर पकड़ लें, यानी पैर भी पकड़ के अगर सीट मांगना पड़े तो उससे भी pappu yadav पीछे नहीं हटेंगे। और अभी पूर्णिया में पूरा जोर लगा रहे हैं, लगातार वहाँ के लोगों से मुलाकात कर रहे हैं, वहाँ पर रैलियाँ कर रहे हैं और ये दिखा रहे हैं कि मैं पूर्णिया का बेटा हूँ और पूर्णिया के लोग मुझे चुनाव जिताएंगे। लेकिन सबसे पहले ये जानिए कि pappu yadav आखिर क्यों चाहते हैं कि उनको राजद से या फिर गठबंधन का सदस्य बनाकर टिकट दिया जाए। बात यह है कि 2014 में pappu yadav राजद के टिकट पर Madhepura से सांसद बने थे और फिर 2019 में वो Madhepura से चुनाव लड़ने जाते हैं और बुरी तरीके से हार जाते हैं। क्या आपको पता है pappu yadav को 1 लाख भी Vote नहीं मिला था, मात्र संतानवे हजार छह सौ इकतीस Vote जो है वो pappu yadav को मिला था और pappu yadav वहां से मायूस होकर चले आए थे। Madhepura के सांसद रहे pappu yadav को, जो 2004 में वहां के सांसद बने, 2009 में शरद यादव सांसद बन गए, 2014 में फिर pappu yadav सांसद बने और उसी pappu yadav को Madhepura से मात्र संतानवे हजार Vote मिला। समझिए। और pappu yadav ये बात जानते हैं कि अगर हम गठबंधन के सदस्य रहेंगे, किस्मत भी फूटेगा तो कम से कम 1 लाख से ऊपर Vote मिलेगा। जहां एक तरफ Madhepura में दिनेश चंद्र यादव जो है वहां के जो सांसद हैं अभी वर्तमान में, उनको Vote मिला था छह लाख चौबीस हजार तीन सौ चौंतीस Vote और शरद यादव को Vote मिला था तीन लाख बाईस हजार आठ सौ सात Vote. तीन लाख पंद्रह सौ सत्ताईस वोटों से शरद यादव चुनाव हार गए थे और pappu yadav को Vote मिला संतानवे हजार। अरे भाई, हारे हुई है 3 लाख से, आ इनको Vote मिल रहा है संतानवे हजार। समझिए लड़ाई कहाँ थी। और अब pappu yadav प्रयास कर रहे हैं कि उनको गठबंधन का सदस्य बना के कम से कम टिकट दे दिया जाए ताकि गठबंधन के नाम पर चुनाव जीत जाए।
और सबसे बड़ी बात यह कि pappu yadav लोकसभा चुनाव ही नहीं हारे थे, विधानसभा चुनाव भी हार गए। जी हाँ, Madhepura से विधानसभा चुनाव भी लड़े थे, दूर दूर तक इनका नाम नहीं था, इनकी पार्टी का नाम नहीं था, और अब पूर्णिया में रैली कर रहे हैं और दिखा रहे हैं कि हम मजबूत हैं, और फिर भी ये प्रयास कर रहे हैं कि इनको गठबंधन का सदस्य बना लिया जाए ताकि इनको ज़्यादा से ज़्यादा Vote मिले। अरे जो आदमी 1 लाख भी Vote नहीं बटोर पाया वो 2024 में कितना Vote बटोरेगा अकेले? आप भले दल बल दिखा दे, आप भीड़ दिखा दे, आप पैसा बांट लीजिए, लेकिन सच तो ये है कि 2019 के चुनाव में आपको संतानवे हजार Vote मिला था और उसके बाद विधानसभा चुनाव भी आप हार गए थे। और अब pappu yadav ये प्रयास कर रहे हैं कि पूर्णिया से उनको टिकट दिया जाए गठबंधन का सदस्य बनाकर, ताकि वो चुनाव जीते। आगे देखिए क्या होता है, क्या pappu yadav चुनाव जीतेंगे या फिर इसी तरीके से रहेंगे। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.